सलाम आले कुम डियर स्टूरेंट्स, होप यौ अलार गुड, तोरेस्ट टॉपिक इस अबाउट एक्सिडेंट एंड सेफटी, सो लेट स्टार्ट विद विद इस एंड एक्सिडेंट, एक्सिडेंट जो होता है, यह कोई भी हम बोल सकते हैं, अनेक्सपेक्टेड या हमारे प्रॉपर्टेगों यह इन्वारिमिंट में किसी भी जगा पे हमें जो है, कोई भी चीज की वज़े से, जो है, नुक्सान पहुंच सकता है, जिसकी वज़े से, हमें इंजीरीज भी हो सकती है, ठीक है, तो इसका मतलब होगे, यह अन्प्रेडिक्टेबल होता है, ठ गब हमारे साथ कौन सी चीज के वचे से कोई भी एक्सिडेंट हो सकता है तो फार एक्जाम्पल जहे देखे आप अगर घर में कोई भी काम कर रहे हो ठीक है आप सीरी पे चाड़ रहे हो तो सीरी पे चाड़ते हुए जो है अगर आपने बैलन्स नहीं कर पाए यह आपने सीडी सही तरीकी से नहीं रखी तो आप उस स्टेज जो है जो है गिर जाओगे और उसकी वज़े से भी आपको यह तो हैड़ पे इंजिरी हो सकती है तो इसके बाद चलते हैं causes of common, causes of construction site, accidents अलब जहां पर आफ construction में, जहां पर आप काम करें यहां कहीं पर भी आप एक worker हो, employer हो यहां आपका कोई भी occupation है तो हर जगा पर चाहे आप घर में ही क्यों नो हर जगा पर आपको खादरा होता है कुछ चीजों से जैसे आप काम करने के टाइम पर अगर आप पूरा खायाल नहीं रखोगी अपना तो उसकी वज़े से जो है आपको फॉल फ्रॉम हाई हाइटर्स और स्कैफ होल्डिंग जैसे कि आप जो है काम करते टाइम जो अगर आप उन्ची इमारतू पे गाम कर रहे हो तो वहां से आपको खत्रा होता है स्लिप्स जो हो सकती है आपको आपको जो है यहां पर कहीं पर देखिए आप इंडिस्ट्री में कभी आग लगती है कभी जो है किसी मशीन में आग लगती है किसी ऐसी बिल्डिंग में आग लग जाती है जिसकी वज़े से जो है एक तो व प्रैसा होती है। जिसकी वज़े से जो है। मतलब घर एसे ऐसी केसी होते है। यह हम बोल सकते है। शात मिशनेरी एक्सिडेंस या समानी होड़ी से पर हुआ है। बाहर जाते टाइम किया पता किसी गाड़ी की वज़े से आपको नुकसान पहुचा सकते हैं अब खुद राइब कर लिए उसकी वज़े से तो धाम मिंज यह एग्सपेक्टेड होते जो भी इन होते हैं हम फॉलो नहीं करते हैं हम जो एक्विपमेंट्स इस्तवाल करते हैं उसका हम अच्छे से ख्याल नहीं करते हैं जिसकी वजह से हमें इन जीजों का फैस करना पड़ता है ठीक है और इसके बाहर चलते है फोर कॉजिस ऑफ एक्सिडेंस जैसे कि I did not think मतलब I did not see I did not know I didn't not ask अब कोई एक से आप लोगों को पता ही नहीं होता है आपने सोचा भी नहीं होता है कि आप अभी बाहर जाओगे आपके साथ क्या कुछ भी हो सकता है किसी भी यह आप बाहर जाते टाइम आपको घर में इसलिप होगी किसी टाइल पे यह आपका पैर मुड़ गया उसकी वजह से यह आप ऐसे जलत बाजी में निकल गए कि आपने देखा ही नहीं है उदर से गाड़ी आ रही है जिसकी वज़े से नुकसान हो सकता है ठीक है तो यह जो है यह चीज़े जो हमें इन चीज़ों का पूरा एहतियात पर रहतना चाहिए ताकि हम इन एक्सिदेंस को से अपने आपको महफूस कर सके ठीक है इसके बाद एक लासिफिकेशन ऑफ कंस्ट्रक्शन एक्सिदेंस अब देखिए जहां पे भी आप काम कर पर आपको जो है बहुत सारी चीज़ों की वज़े से एक्सिदेंस हो सकते हैं मतलब अकॉर्डिंग तो नीचर ऑफ इंजिरी यह टेंपरिरी डिसेबलिमेंट होता है पार्शल होता है टोटल यह डेथ होती है देखिए कभी कबार जो होता है मायल्ड किसी को इंजिरी होग कोई जखम वगेरा लगते हैं उसमें पटी करती कुछ दिनों के बाद कुछ में जादा लग जाती है ठीक है तो उसको कुछ मांस यह सालों तक जो है उसकी ट्रीटमेंट करानी पड़ती है यह किसी को इतनी जादा इसकी वज़े से डिसेबल मेंट होती है कि वह पूरा जो ठीक है और इसके बाद जो है टाइप सॉप एकसिडेंस ठीक है जिसे रोड ट्राफिक एकसिडेंस होगी है डॉमस्टिक एकसिडेंस रोड ट्राफिक जैसे आप गाड़ी चला रहे हो ठीक है कुम आप चाहे बाइक चला रहे हो आप चाहे बड़ी गाड़ी चला रहे हो को किसी के साथ कोई भी एकसिडेंट वागेर होना डॉमस्टिक मीनस घरों में जो होते हैं जैसे ड्रावनी कोई नहाने के लिए खही पे गया तो उसकी वज़े से यह आप घर का काम कर रहे हो हाथ वागेरा चल गया यह स्टेज से गिर के और इंडिस्ट्रियल एकसिडेंस होते हैं रेलवे एकसिडेंस यह वाइलेंस आप लड़ाई जगरा करते हो किसी के साथ उसकी वज़े से यह ठीक है आपको जो है नुकसान पहुंचता है उसके बाद जो है जैसे कि कुछ इंजिरी जो होती है जैसे बहुत ही जैसे कुछ है हजार्ड जो होते हैं काम करने के भिजएगार के साथ टकराते हो जिसके यह एलेक्रिक्षी वगयरा के साथ कका मकर रहे से यह उसकी वज़गा से यह जो हैं कुछ ऑजिन्सेहिं में अगर आप क करते तो आपका वहाँ पे रेडीशंस हैं यह के मिकल सॉस्टेंसिज से उसकी वज़गा से आपको निजिरी ह हो सकती है ठीक है तो जितनी भी इंजिरीज है चाहे हो serious injuries हो चाहे हो किसी हजार्स की वज़ेसे ही एजिन्सी की वज़ेसे चाहे हो घर में हो चाहे आपकी office में आप कहीं पे भी आप workshop पे काम कर रहे हो तो इन से बचने उस में लिए हमें क्या करना है का More वेल्डिंग करता है आपने देखा होगा कि यह थो प्रोटेक्टीव एक्वेप्मेट नहीं लगासर हेगा णिए खुद कि आए अखिछ अ सबसें बोल सकते ओज में प्रोटेक्टीव ग्लासमें टो ़ुम कि उस इसको आई एरिटेशन हो सकती है आँखों पर उसकी रोशनी पर असर पड़ सकता है तो आपको अपने काम के हिसाब से आपको वह एक्विपमेंट लगाने चाहिए जिसकी वजह से आप अपने आपको प्रोटेक्ट करेंगे ऐसी अगर अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो आपको तो यहां तो सीट बेल्ट यहां हैलमिट वगेरा अगर आप टू विला चला रहे है तो वह आपको लगाना चाहिए यहां आपकी स्पीड जो है इतनी जादा नहीं होनी चाहिए कि आप उसको कंट्रोल ही नहीं कर पाओ चीक है और ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं गरों में आप काम कर रहे हो तो चाहिए आप सबजी काट रहे हैं आप कोई भी काम कर रहे हैं यहां ऐसी ओबजिक्ट के साथ आप डील कर जो बहुत शाप होते जैसे नाइफ अगेरा तो आपको उनको इस्तिमाल करने से पहले जो है देखना चाहिए कि इसका तरीका क्या ह है ठीक है इसके बाद ही आपको उन चीज़ों को इस्तिमाल करना चाहिए और इस वज़े से जो है जब हम देख के कोई भी चीज़ को देख के जो है या हमें इन इस्ट्रक्शन पता होंगी कोई मिशीन कैसे ऑपरेट होगी तो हम इन एकसिडेंसे अपने आपको बचा सकते हो दूसरों को भी लगा सकते है तक मतलब यही होगी है कि हमें जो है कोई भी काम करने से पहले या कोई भी चीज करने से पहले हमें जो है कुछ ए इहतियात रखना जे हमें इंतियदा अभी जो है अपना निचे ताकि हम अपने आपको प्रोटेक्ट कर पाए इन एक्सिदेंस से दाट इस ओल फॉर टोड़े थांक यू